वेलकम है सभी का मेरे नए वीडियो में। बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर दिया है खिला पिला के और मैं अभी खुद भी तैयार हो रही हूँ। बच्चों को स्कूल भेजने के बाद फिर वापस आकर घर का सारा काम ख़त्म करके पूजा पाठ सब कुछ करके फिर मैं अपने लिए रोटी बनाने लगी। उस टाइम पे बच्चों को के लिए ही बनाया, बस अपने लिए बनाने का टाइम नहीं हुआ। तो अभी ये मैं खाने वाली हूँ और बच्चे जब नहीं रहते हैं घर पे तो बहुत ही घर सूना हो जाता है। बच्चे जब होते हैं तो चिल्लाते रहना पड़ता है, बहुत मस्ती करते हैं। और जब वो स्कूल चले जाते हैं तो बिल्कुल ही अकेली हो जाती हूँ। और ये खाना, ये खाने के बाद फिर मैंने पिछले मिनी व्लॉग में आपको दिखाया था, नारियल मैंने ये करके रख दिया था चीनी के साथ में आ, मिला के रख दिया था। तो आज नए तरीके से बनाने वाली हूँ।
एक बाइडो है, उन्होंने मुझे अलग तरीके से लड्डू बनाने के लिए सिखाया है। बाइडो मतलब हमारे आसाम में दीदी को कहते हैं, आसाम मतलब आसाम के लोगों को नहीं बोल रही हूँ, जो लोग बाहर हैं उन्हें तो शायद नहीं पता होगा ये बाइडो का मतलब क्या होता है, तो दीदी होता है। तो उन्होंने मुझे बताया है कि लड्डू कैसे टाइट बनते हैं और वाइट बनते हैं। पिछली बार जब मैंने बनाए थे तो टाइट नहीं बने थे और वाइट भी नहीं बने थे, तो आज देखते हैं बनते हैं या नहीं। तो एक ही नारियल का लड्डू है तो थोड़े से घी से काम चल जाएगा, तो इसलिए मैं ये घी डाल रही हूँ थोड़ा सा। हस्बैंड क्योंकि बिहू के टाइम पे नहीं आ पाए थे, <clears throat> वैसे तो किसी भी ओकेज़न में वो नहीं आ पाते हैं, बहुत ही कम तो लगता है क्योंकि अकेले ही <laughs> सब कुछ सेलिब्रेट वगैरह करना पड़ता है। अच्छा नहीं लगता किसी ओकेज़न पे वो ना हो घर पे, तो बच्चे भी उन्हें मिस बहुत करते हैं, लेकिन कुछ कर तो नहीं सकते, उनका काम है, अगर वो नहीं जाएंगे तो घर कैसे चलेगा। तो अब वो आ रहे हैं तो मैं उनके लिए बना रही हूँ कुछ, क्योंकि उन्हें कुछ भी खाने को नहीं मिला था बिहू के टाइम पे, इसीलिए।
तरह से भूनने के लिए कहा था उन्होंने, क्योंकि कुकर पे वाइट होता है, तेल जैसा नहीं लगा होता है, तो लड्डू वाइट बनते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, भूनने के बाद एकदम ये वाइट है और लड्डू भी बिल्कुल वाइट वाइट बने हैं, ये देखिए।